सब्सक्राइब कीजिए Sampat Techno चैनल को और इस बेल वाले आइकन पे क्लिक कर लीजिए ताकि इसी प्रकार का और भी महत्वपूर्ण वीडियो सबसे पहले आपको देखने को मिले।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sampat Kumar. आज की इस वीडियो हम लोग बात करेंगे वसीयत को कैसे कोर्ट में चुनौती दिया जाएगा और इसे कैसे खारिज करवाया जाएगा। इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था वसीयत के ऊपर कि वसीयत क्या है और इसे कराने का क्या कानूनी प्रक्रिया है। आज की इस वीडियो हम लोग बात करेंगे वसीयत को कैसे कोर्ट द्वारा खारिज करवाया जा सकता है। यदि आप वसीयत को कैसे रजिस्टर करवाया जाएगा इसके बारे में जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखते रहिए। जैसे ये वीडियो खत्म होगा वो वीडियो आपको स्क्रीन पे इस साइड में दिखेगा, आप उस पर क्लिक कीजिएगा तो फिर वो वीडियो प्ले हो जाएगा। देखिए, अभी के दौर में खास करके ये देखा जाता है कि वसीयत जो है उसको काफ़ी कोर्ट में चुनौती दिया जा रहा है। यदि आप कोई वसीयत को चुनौती दे रहे हैं तो आपको एक वैलिड ग्राउंड होना चाहिए, एक मुख्य कारण होना चाहिए कि जिस कारण को आपको कोर्ट में खुद ही साबित करना होगा। यदि आप कोई आरोप लगाते हैं जैसे कि जो वसीयत किया था उसका दिमागी हालत ठीक नहीं था उस टाइम में, जिस टाइम में वसीयत किया जा रहा था, तो ये चीज़ को भी आपको खुद ही साबित करना होगा। इसलिए आप इस वीडियो को ध्यान से देखते रहिए, इसमें मैं पूरा प्रक्रिया को आपके सामने रखने जा रहा हूँ। देखिए, खास करके होता क्या है, जो भी व्यक्ति किसी दूसरे के नाम वसीयत करता है तो जब तक वसीयत करने वाला जीवित है तब तक उस प्रॉपर्टी पर वो व्यक्ति अधिकार कायम नहीं करता है जिसके नाम वसीयत किया गया है। क्योंकि वसीयत का यही नियम है कि जब तक वसीयत करने वाला का मृत्यु नहीं होगा तब तक वो वसीयत जिसके नाम से किया गया है वो उस प्रॉपर्टी पर अपना अधिकार कायम नहीं करेगा। लेकिन वसीयत को चुनौती का देने का जो है समय तब आता है जब वो व्यक्ति जिन्होंने वसीयत किया था उसका देहांत हो जाता है, उसका मृत्यु हो जाता है। तो ऐसी परिस्थिति में वसीयत को चैलेंज करना भी बहुत बड़ा खुद में एक चैलेंज है। तो देखिए, सबसे पहले जो यहाँ वसीयत में देखा जाएगा, यदि आप कोई वसीयत को चैलेंज कोर्ट में कर रहे हैं तो आपको एविडेंस देखना होगा कि उन्होंने जो दो गवाही दिया था वो दो गवाही यदि जीवित है तो उसका भी कोर्ट में बयान करवाना होगा आपको। साथ ही साथ यदि वो गवाह जीवित नहीं है तो उसका जो है सिग्नेचर, यानी कि वसीयत पे जो दो एविडेंस है, जो दो गवाह है, वो दोनों गवाह का सिग्नेचर करवाया जाता है, तो उसका सिग्नेचर से भी करवाना होगा। यदि वो दोनों गवाह जीवित है तो ऐसी परिस्थिति में आपको एक चीज़ यहाँ ध्यान में रखना होगा, जो टेक्निकल बात है, आप दोनों गवाह का जल्दी में कोर्ट में बयान आप करवाएंगे। यानी कि यदि आज कोई गवाह का बयान करवा रहे हैं तो दो या तीन या चार दिन जितना जल्दी हो सके, यानी कि ज़्यादा गैप ना हो, आप जल्दी में फिर दूसरा गवाह का भी बयान करवा लीजिए। इसमें होता क्या है, और साथ ही साथ आपको ये भी ध्यान रखना होगा कि दोनों गवाह को एक दिन कोर्ट न लाए। इसमें होता ये है कि यदि आप दोनों गवाह को जल्दी में बयान नहीं करवाते हैं, लेट से बयान करवाते हैं, तो एक गवाह दूसरे को ये बता देता है कि वो कोर्ट में क्या बयान दिया है। साथ ही साथ यदि वो गवाह दूसरे गवाह को नहीं भी बताए कि कोर्ट में वो क्या बयान दिया है, तो ऐसे परिस्थिति में जो दूसरा गवाह है जिसका गवाह आप करवाएंगे वो कोर्ट से वो कागजात भी निकाल लेता है कि उन्होंने क्या बयान कोर्ट में जाके दिया है। और यदि जल्दी में आप दोनों का बयान ले लेते हैं एक से दो या चार दिन के अंदर, तो उसको टाइम नहीं मिलता है कोर्ट से वो कागज़ निकालने का कि उन्होंने क्या बयान दिया। अगला स्टेप है कि जो है वसीयत को किस टाइप से किया गया है, या उसे नोटराइज किया गया है, या फिर सादा पेपर पे किया गया है, या फिर उसे रजिस्टर्ड किया गया है। यदि वसीयत को सादा पेपर पे किया गया है या फिर नोटरी द्वारा किया गया है तो इसे आप जल्दी में खारिज करवा सकते हैं, क्योंकि आप वहाँ पे कोर्ट में ये बात कह सकते हैं कि वसीयत को जानबूझ के रजिस्टर नहीं करवाया गया, क्योंकि इसे गुपचुप तरीके से या फिर जोर ज़बरदस्ती तरीके से करवाया गया है, यानी कि गैरकानूनी तरीके से करवाया गया है, गलत मंशा से करवाया गया है वसीयत, इसीलिए इसे रजिस्टर नहीं करवाया गया ताकि किसी व्यक्ति को पता न चले। नेक्स्ट है कि यदि वसीयत करने वाला व्यक्ति का दिमागी हालत ठीक नहीं था उस टाइम जिस टाइम में वसीयत कर रहा था, तो फिर ये वसीयत खारिज हो जाएगा। अगला है कि जो व्यक्ति के नाम वसीयत किया गया है, यदि वो व्यक्ति आपराधिक प्रवृत्ति का है तो ये भी आप कोर्ट में कह सकते हैं कि ये व्यक्ति आपराधिक प्रवृत्ति का है, उसे जान से मारने का धमकी दिया या और भी कोई एलिगेशन उसके ऊपर लगा सकते हैं कि जिसके कारण जो है वसीयत करने वाला व्यक्ति उसके दबाव में आके वसीयत कर दिया। और वसीयत करने वाला जो व्यक्ति था उसका ये इरादा नहीं था, उसका मन नहीं था वसीयत करने का, लेकिन ये अपराधी प्रवृत्ति के व्यक्ति होने के कारण जो है वसीयत कर दिया। लेकिन यहाँ जो अपराधी प्रवृत्ति का वो व्यक्ति है जिसके नाम वसीयत किया गया है, इसे कोर्ट में साबित करना आपको थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। नेक्स्ट है कि आपको वसीयत में ध्यान से देखना होगा कि उसमें कुछ ऐसा पॉइंट यदि मिल जाए जिसमें धोखाधड़ी, जालसाजी या फिर प्रलोभन जैसे तथ्य सामने आ जाए, तो फिर ये इसको आप खारिज करवा सकते हैं। नेक्स्ट है कि जो वसीयत कर रहा था क्या उसे पता था कि वो क्या करने जा रहा है? कारण है कि यहाँ पे बहुत व्यक्ति ऐसे भी हैं जिसे पता नहीं होता है कि वसीयत का मीनिंग क्या है और इससे फ्यूचर्स में क्या हो सकता है, और वो वसीयत कर देते हैं। तो ये भी आपको कोर्ट में साबित करना होगा। साथ ही साथ यदि जो व्यक्ति वसीयत कर रहा था वो यदि पढ़ने के लिए नहीं जानते थे या लिखने के लिए नहीं जानते थे, तब फिर वसीयत को चैलेंज करना ईजी हो जाता है, क्योंकि आप वहाँ कोर्ट में ये बात भी कर सकते हैं कि जो व्यक्ति वसीयत कर रहा था उसको पता ही नहीं था, वो पढ़ा हुआ नहीं था, लिखने नहीं जानता था, पढ़ने नहीं जानता था, इसलिए उन्होंने वसीयत को बिना पढ़े और सोचे समझे दस्तखत या फिर अंगूठा छाप कर दिया। यदि गवाह जीवित नहीं है और आपको शक हो रहा है कि वो गवाह का फर्जी सिग्नेचर वसीयत पे किया गया है, तो ऐसे परिस्थिति में कोर्ट के द्वारा आप जो है जालसाजी का आरोप लगा सकते हैं और सिग्नेचर एक्सपर्ट का जो है डिमांड कोर्ट के द्वारा कर सकते हैं। तो इसमें होगा क्या, जो व्यक्ति जो गवाह था, जो सिग्नेचर वसीयत पे किया था, वो इससे पहले जहाँ भी सिग्नेचर किया था, जैसे मान लीजिए बैंक में अकाउंट खुलवाते समय उन्होंने सिग्नेचर किया होगा, तो वो सिग्नेचर से और वसीयत का सिग्नेचर को मैच किया जाएगा। यदि सिग्नेचर मैच नहीं होता है तो इस परिस्थिति में भी आपका वसीयत खारिज हो जाएगा। तो आपने देख लिया कि वसीयत खारिज करने का कौन कौन सा कानूनी प्रक्रिया है। इसका और भी कई नियम हो सकता है। वो वसीयत करने वाला व्यक्ति का प्रकृति और वसीयत का प्रकृति देख के निर्णय किया जा सकता है। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, अपने मित्रों के साथ शेयर कीजिए। साथ ही यदि वीडियो से संबंधित आप कुछ पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं।